अगस्त के महीने में आने वाली चार, पाँच, छह तारीखों को चंद्रमा और केतु एक साथ होंगे और चंद्रमा और केतु जब एक साथ होते हैं तो ग्रहण दोष बनता है, क्योंकि ये दोनों ग्रह परम शत्रु हैं। चंद्रमा और केतु जब मिलते हैं तो दिमाग गड़बड़ हो जाता है, यानी दिमाग की सोचने समझने की शक्ति गड़बड़ हो जाती है। आइए जानते हैं विस्तार से क्या होगा चार, पाँच, छह तारीख को। नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन आपका स्वागत और अभिनंदन करता हूं अपने चैनल पर। आप सभी लोग चैनल से जुड़ें, जानकारी प्राप्त करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं, Facebook और Instagram पर भी आप हमें फॉलो करें। चंद्र ग्रहण से मानसिक पीड़ा बढ़ती है, मां की सेहत पर बुरा असर पड़ता है और सेहत संबंधी परेशानियां बढ़ती हैं। जब भी चंद्रमा केतु एक साथ होते हैं तब आपको समझ पाना काफी कठिन हो जाता है कि आप कब क्या गलती कर बैठे, क्या अच्छा क्या बुरा कर बैठे, यानी समझना मुश्किल है। क्यों समझना मुश्किल है? क्योंकि केतु के पास दिमाग नहीं होता और जो दिमाग आपके पास है उसको केतु खराब कर देता है। आप कब कौन सी गलती करें, कब अच्छा करें, कब किसको राम राम कहें, कब किसको गालियां दें, ये समझ पाना मुश्किल है। आपका मन और मन की भावनाएं भटकती रहती हैं, कभी कुछ तो कभी कुछ। जब भी चंद्र और केतु की युति होती है तो परिणाम बहुत अच्छे नहीं मिलते हैं। कुछ शारीरिक कष्ट भी होते हैं, कुछ मानसिक कष्ट भी होते हैं। तो आपको कुल मिलाकर सावधानी रखनी चाहिए और उपाय करने चाहिए। बहुत कुछ निर्भर करेगा कि आपकी जन्म कुंडली में ये दोनों ग्रहों की स्थिति क्या है, इनके साथ कोई और ग्रह बैठा है कि नहीं बैठा, इन पर किस ग्रह की दृष्टि है, ये सब भी निर्भर करेगा। शुभ अशुभ ग्रह की दृष्टि सब भी निर्भर करेगी अच्छे और बुरे परिणाम को जानने के लिए। वैसे आप देखिए, जब भी किसी भी भाव में केतु होंगे तो उससे सातवें राहु होंगे, तो राहु की सातवीं दृष्टि चंद्रमा पर भी पड़ेगी और केतु पर भी पड़ेगी। तो राहु की दृष्टि जब चंद्रमा पर पड़ेगी तो वो अच्छी बात नहीं है, तो ग्रहण दोष और भयंकर रूप ले लेगा। तो आइए जानते हैं आपकी राशि के लिए क्या घटित होने वाला है चार, पाँच, छह तारीख को, क्यों आपको सावधान रहना चाहिए और क्या उपाय करने चाहिए। विस्तार पूर्वक जानेंगे, समझ के वीडियो देखिएगा। डरने की बात नहीं है, संभलने की बात है। सच को समझना होगा, डर कर कुछ नहीं होगा। तो आइए शुभारंभ करते हैं और ये जानकारी चंद्र राशि और नाम राशि पर आधारित होगी। आपका कोई सुझाव है तो आप कमेंट बॉक्स में हमें बता सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, घंटी वाले निशान को जरूर दबा दीजिए ताकि हम आपसे वक्त वक्त पर जुड़ते रहें, आपको अच्छी अच्छी जानकारियां देते रहें।
और अगर आप अपनी कुंडली की जांच कराना चाहते हैं, मुझसे बात करना चाहते हैं, मुझसे मिलना चाहते हैं, तो भी आप दिए गए नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं। और अब हम बात करते हैं मिथुन राशि की। ये कुंडली आपके समक्ष आ गई। कुंडली में देखिए पंचम भाव में कौन बैठा है? केतु और चंद्रमा बैठे हैं। और राहु कहाँ बैठे हैं? ग्यारहवें भाव में। तो राहु की सीधी दृष्टि चंद्रमा पर पड़ गई, सातवीं दृष्टि। तो मिथुन राशि की जब हम बात करते हैं तो पंचम भाव में केतु और चंद्र की युति होना कहीं ना कहीं कुछ मामलों में आपके लिए अच्छी नहीं है। राहु मेष राशि में है तो राहु की सप्तम दृष्टि है। अब ये आपको कुछ सावधानियां रखनी होंगी इन तीन तारीखों में। पंचम भाव एक अच्छा भाव है, तो यहाँ पर केतु जो है वो चंद्रमा के साथ थोड़ी समस्याएं पैदा करता है। अगर आपकी संतान है तो संतान की से संबंधित कोई दिक्कतें आ सकती हैं, कोई परेशानी आ सकती है, छोटी मोटी भी आ सकती है, बड़ी भी आ सकती है। संतान से बहसबाजी हो सकती है, संतान की कोई छोटी मोटी तबीयत खराब हो सकती है, या आपकी खुद की भी तबीयत खराब हो जाए, या आपके पार्टनर की तबीयत खराब हो जाए, आपके जीवन साथी की, आपके चाहने वाले की, आपके लव अफेयर्स में कुछ ना कुछ गड़बड़ हो जाए। कई बार जो महिलाएं जिनका नया नया गर्भ है, ताज़ा ताज़ा गर्भ होता है, एक हफ्ते का, दो हफ्ते का या एक महीने का, उनको भी कोई समस्या आ सकती है, गर्भपात वगैरह के भी चांस बन सकते हैं। तो संतान से लेकर समस्याएं आ सकती हैं। खास करके मैं आपको ये बताऊं कि उन लोगों को बहुत सावधान रहना होगा जिनकी उम्र पाँच साल से कम है, और उनको बहुत सावधान रहना होगा। तो पाँच साल से कम क्या होगा, बच्चा ही होगा। तो जिनकी उम्र पाँच साल से कम है उनको सावधान रहना होगा। और जिन बच्चों की उम्र चौबीस साल हो चुकी है, मतलब बच्चे बड़े हो गए, जो चौबीस साल के बच्चे, चौबीस साल का भी बच्चा बच्चा ही होता है, या आप चौबीस साल के हैं तो आपको बहुत ज़्यादा चिंता की आवश्यकता नहीं है। फिर भी उपाय करने पड़ेंगे, सतर्क रहना पड़ेगा। तो इस समय में मानसिक शांति आपकी जो है वो भंग हो जाएगी, शिक्षा में खलल पड़ जाएगा, कभी कुछ तो कभी कुछ। प्रेम संबंधों में बहुत परेशानी हो जाती है, पुराने चल रहे प्रेम संबंध, रोमांस जो है उसमें दिक्कतें आने लगती हैं। जुआ, सट्टेबाजी, लालची प्रवृत्ति के इंसान हो जाते हैं। जुए, सट्टेबाजी, शेयर मार्केट में बिना सोचे समझे पैसा लगा देंगे, कहते दिमाग खराब हो गया। जब इंसान, मान लीजिए आपने पैसा लॉटरी में, शेयर मार्केट में लगाया, जीत गए तो ठीक है, नहीं तो हार गए तो दिमाग खराब था क्या तुम्हारा? यस, तो यही दिमाग खराब करता है ये दोनों का मिलना, यानी चंद्रमा और केतु का मिलना। कई बार शारीरिक कष्ट हो जाते हैं, कई बार व्यक्ति अपने आप ही अपनी हानि कर बैठता है, ओवर कॉन्फिडेंस में आ जाता है, रीढ़ की हड्डी में दर्द, पेट दर्द भी हो जाता है, तो इस सब का ख्याल रखिएगा, उल्टा सीधा मत खाइएगा, पेट में गैस, एसिडिटी दर्द हो सकता है।
आपके घर के बड़े बुजुर्ग जो हैं उनको सांस की, दमे की, सांस फूलने की समस्या हो सकती है, या पहले से है तो और बढ़ सकती है। आपके बच्चों का पढ़ाई लिखाई में मन नहीं लगेगा, आपसे तू तू मैं मैं हो जाएगी, विरोधाभास हो जाएगा, बच्चे माँ बाप की बात ना माने, जिद्दी हो जाए, आप कहें ये वो कहें ये, खर्चे ज़्यादा होने लगे हैं बच्चों की पढ़ाई लिखाई में, बेफालतू के खर्चे, बच्चों की कभी ये चीज़ खो गई, कभी वो चीज़ खो गई, कभी ये हो गया, तो समझ लीजिए आपके लिए भाई खर्चा बढ़ रहा है ना, तो आप तकलीफ में आएंगे। अब प्रेमी प्रेमिका है तो उनमें लड़ाई हो रही है, वो लोग बहसबाजी कर रहे हैं, एक दूसरे पर शक कर रहे हैं, तो भी समझ लीजिए भाई टेंशन। पति पत्नी में भी ऐसा कुछ हो गया तो फिर वहां पर भी टेंशन। तो किसी ना किसी बात को लेकर आपके चेहरे पर ना उदासी छाई रहेगी और आपकी जुबान में कुछ कड़वाहट आ सकती है। आप अपना अच्छा बुरा समझ पाने में कामयाब नहीं होंगे, अच्छे दोस्तों का चुनाव नहीं कर पाएंगे कि जो अच्छे हैं उनसे दूरी बना लेंगे, जो बुरे हैं उनके करीब आ जाएंगे। व्यवसाय में हानि के योग हैं, भाग्य थोड़ा कमजोर हो जाएगा। आप अपने ही हाथों अपने काम बिगाड़ सकते हैं। अपनी जुबान पर पूरा कंट्रोल रखना होगा, किसी से बदजुबानी नहीं करनी है और अपनी चाल चरित्र को भी बहुत अच्छा रखना है और अपने संबंधों को अच्छा बनाकर रखना है, अच्छे लोगों के साथ वक्त बिताना है। इस समय में बुरी आदतें बहुत लगेंगी, बुरे लोग बहुत आपको आपको खींचेंगे अपनी तरफ, बुरी चीजें, कोई भी लत लग जाना इस समय में, जुए की लत लग जाना इस समय में, आ, क्या कहते हैं, कोई वीडियो गेम की लत लग जाना, इंटरनेट पे कोई बुरी लत लग जाना, या ऐसी चीजें हो सकती हैं, या या किसी गलत लड़की से या किसी गलत लड़के से प्रेम संबंध या दोस्ती हो जाना, ऐसी चीजें हो सकती है, फिर उसमें फंसते ही चले जाएं। तो देखिए, उपाय के तौर पे आपको केसर का टीका माथे पर लगाना चाहिए, देवगुरु बृहस्पति से जुड़े हुए उपाय करने चाहिए। देवगुरु बृहस्पति का सबसे अच्छा उपाय है किसी भी धर्म स्थान पर जाएं, मत्था टेकें, झाड़ू पोछा करें, पीली चीजों का दान करें, चने की दाल का दान करें, पीले कपड़े का दान करें। आपके घर में जो कुल पुरोहित हों या आप अपने घर के पास में जो मंदिर है वहां पर जो भी पंडित जी बैठते हों उनको पीला अंगोछा, पीला शर्ट, पीला कुर्ता पजामा ये सब दे सकते हैं। कुछ नहीं करते तो केसर का भी दान कर सकते हैं। नहीं तो कुछ और ना हो, पैसा वैसा नहीं खर्च करना है अगर, तो मंदिर जाएं और प्रणाम करें, कोई पीले फूल तोड़ कर ले जाएं, भगवान के चरणों में अर्पित कर दें, तो भी आपका कल्याण हो जाएगा। और कुछ नहीं कर सकते हैं, ये भी फूल वूल भी कहें भैया पीला फूल नहीं मिलना है, तो दस रुपए की हल्दी ले जाके भगवान के मंदिर में अर्पित कर दीजिएगा, तो भी आपके कष्ट दूर हो जाएंगे। इन तीन दिनों में थोड़ी सावधानी रख लीजिएगा ताकि आपको कोई कष्ट ना हो। तो उम्मीद करता हूँ आप लोग सावधानी पूर्वक रहेंगे और इससे डरने की बात नहीं है, उपाय आपको बता दिए गए हैं। निश्चिंत होकर अपनी जिंदगी जिए। और अगर आपकी जन्म कुंडली में ग्रहों की स्थिति खराब है और आप दुख में हैं, परेशानी में हैं, तो दिए गए नंबरों पर संपर्क करें और अपनी कुंडली की जांच कराएं ताकि आपके भी कष्ट दूर हो सके और आप भी जीवन का सुख और आनंद ले सकें। खुश रहिए, प्रसन्न रहिए और आनंद में डूबे रहिए। और हमारी अगली वीडियो जो आपको चैनल में दिखाई पड़ेगी उसमें हम क्या बताने वाले हैं उस विषय में हम आपको बता दें। वो जो वीडियो आएगी उस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि व्रत कब करें, कैसे करें, क्यों करें और व्रत का मतलब क्या होता है। अगर आप ये वीडियो देखना चाहते हैं, क्योंकि आप में से अक्सर बहुत सारे लोग व्रत रखते हैं, तो व्रत का सही तरीका, सही नियम क्या है जानना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं, Facebook और Instagram पे फॉलो करें और अपनी राय हमारे सामने रखें। नमस्कार।